हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Manjil Tak पर। फ्रेंड्स, इस video में हम लोग जानने वाले हैं SSC mts 2019 का Final Result के बाद का फुल प्रोसेस क्या होने वाला है, किस तरह से आपकी Joining process होने वाली है। तो फ्रेंड्स, बने रहिएगा video में लास्ट तक, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके Bell icon को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए हम बात करते हैं फ्रेंड्स, Final Result के बाद आपका होता है स्टेट एलोकेशन। स्टेट एलोकेशन सभी का आ चुका है, सभी लोगों को पता हो गया होगा कि आपको किस स्टेट में जॉब करनी है। नेक्स्ट प्रोसेस होता है नॉमिनेशन लिस्ट, या इसी को हम बोलते हैं Department Allocation. ये जो है आपका 20 से 30 दिन के अंदर आ सकता है, ऐसी उम्मीद है मुझे। तो फ्रेंड्स, इस Department Allocation में आपका नेम मेंशन होगा, रोल नंबर मेंशन होगा, कैटेगरी मेंशन होगा, आपकी रैंक मेंशन होगी। इसके बाद आपको कौन सा डिपार्टमेंट मिला है वो डिपार्टमेंट का नाम मेंशन होगा। इस तरह से आपका आएगा Department Allocation. फ्रेंड्स, इसमें हर रीजन के ssc के जो रीजन हैं वो अपने अलग-अलग तरीके से पीडीएफ जारी करते हैं। मैं एक दो पीडीएफ आप सभी को दिखा दूंगा video के लास्ट में। तो फ्रेंड्स, इसके बाद क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। अब मेन मुद्दा आप सभी को ये आ रहा होगा कि ये जो Department Allocation होगा ये किस साइट पर आएगा, किस वेबसाइट पर आएगा। तो फ्रेंड्स, आपका सिलेक्शन जिस स्टेट में हुआ होगा वो स्टेट ssc के जिस रीजन में पड़ता होगा उसी रीजन की साइट आप सभी को चेक करना है, उसी साइट पर ये Department Allocation आएगा। ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। कहाँ पे आएगा आपका Department Allocation? तो फ्रेंड्स, जिस स्टेट में आपका सिलेक्शन हुआ है वो स्टेट जिस ssc के जिस रीजन में पड़ता होगा उसी रीजन की साइट पर आपका Department Allocation आएगा। तो आप लोग साइट को चेक करते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, जब Department Allocation आपका हो जाता है उसके बाद ssc जो है अपने सारे डॉक्यूमेंट जो आपके होंगे उसको उस डिपार्टमेंट में, कंसर्न डिपार्टमेंट में सेंड कर देगा। फिर वहाँ से ssc का पूरा जिम्मेदारी खत्म हो जाएगा। अब आगे की सभी प्रोसेस जो है वो डिपार्टमेंट देखेगा, जिस डिपार्टमेंट में आपका सिलेक्शन हुआ होगा वो डिपार्टमेंट आपसे कंटेक्ट में रहेगा, आगे का सारा प्रोसेस वही देखेगा। अब जब सब डॉक्यूमेंट आपका डिपार्टमेंट में पहुंच जाएगा तो डिपार्टमेंट क्या करेगा, आपको एक Attestation Form सेंड करेगा। ये Attestation Form जो है जीमेल के द्वारा भी आ सकता है या फिर पोस्ट के द्वारा भी आ सकता है। जहाँ तक उम्मीद है मुझे दोनों माध्यम से आता है, पोस्ट से भी और जीमेल से भी, क्योंकि कभी-कभी पोस्ट वाले जो है आपका फॉर्म जो है टाइम पे नहीं पहुंचा सकते तो इस स्थिति में जीमेल से भी फॉर्म आता है। तो क्या होता है फ्रेंड्स, उसमें उसमें पूरा एड्रेस आपको फिलअप करना होगा, आपका कैरेक्टर कैरेक्टर कैसा है उसको मेंशन करना होगा। इसके अलावा आपको पुलिस स्टेशन का भी एड्रेस वहाँ पे फिलअप करना होगा। अभी तक आप लोगों ने जितने भी एड्रेस फिलअप किए होंगे वहाँ पे पुलिस स्टेशन का पता शायद ही मेंशन किया होगा। तो आपको इसी Attestation Form में ये सभी जानकारी देनी होगी। कभी-कभी फ्रेंड्स Medical की अगर हम बात करें तो कभी-कभी Medical जो होता है वो इसी Attestation Form में आपको Medical का जो सर्टिफिकेट मिलता है उसको संलग्न करके भेजना होता है। कभी-कभी जो है डिपार्टमेंट खुद से करवाता है। तो फ्रेंड्स ये सब जो Medical वाली प्रोसेस है ये डिपार्टमेंट के ऊपर निर्भर करता है वो किस तरह से आपका Medical लेना चाहता है, वो खुद से लेना चाहता है या फिर आप खुद से Attestation Form में अपना Medical संलग्न करके सेंड करेंगे। ये डिपार्टमेंट निर्भर करता है, डिपार्टमेंट पर निर्भर करता है वो किस तरह से आपका Medical करवाना चाहता है। इसके अलावा फ्रेंड्स Attestation Form में आपको अपना डॉक्यूमेंट भी संलग्न करना होता है या फिर उस डिपार्टमेंट में जाकर आपका डॉक्यूमेंट फिर से रीचेक होता है। ये डिपार्टमेंट पर ही निर्भर करता है फ्रेंड्स कि आपका डिपार्टमेंट किस तरह से आपका डॉक्यूमेंट रीचेक करता है। डॉक्यूमेंट रीचेक उन्हीं लोगों का होता है जिनका प्रोविजनल था, जिनका क्लियर हो चुका उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो फ्रेंड्स ssc का जो काम होता है वो Department Allocation रिलीज करने के बाद पूरा जो काम होता है वो हो जाता है डिपार्टमेंट का। ssc वहाँ से उसका काम खत्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स अब सभी बातें जो है डिपार्टमेंट पर निर्भर करता है कि Medical कैसे कराना है उसको, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे करना है, रीचेक कैसे करना है, तो ये सब जो है डिपार्टमेंट पर निर्भर हो जाता है। दोस्तों जो Medical होता है बिल्कुल नॉर्मल होता है, किसी भी तरह की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि क्या होगा Medical में क्या नहीं होगा। तो फ्रेंड्स Medical को लेकर कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, Medical बिल्कुल नॉर्मल होता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स police Verification की। जब आपका Attestation Form उस डिपार्टमेंट को सेंड कर दिया जाता है उसके बाद आपको police Verification होता है। वो आपका करेक्टर सर्टिफिकेट जो होता है वो पुलिस के पास सेंड करते हैं और पुलिस जो है उसको वेरीफाई करती है। तो फिर आपका police Verification हो जाता है। police Verification में क्या होता है, पुलिस वाले चेक करते हैं कि आपके ऊपर किसी तरह का एफआईआर नहीं है या फिर आप कोई क्रिमिनल की तरह के नहीं हैं। तो ये सब चेक करके आपका पुलिस जो है वो वेरीफाई कर देता है। ये भी सिंपल ही होता है, इसमें भी कोई टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, ये सब होने के बाद लास्ट में आपका आता है Joining letter. तो फ्रेंड्स, अब हम आप सभी को दिखा देते हैं थोड़ा सा कि Department Allocation या नॉमिनेशन लिस्ट किस तरह का होता है। इसके अलावा आपको Attestation Form भी दिखाते हैं कि किस तरह से होता है Attestation Form. चलिए बने रहिएगा लास्ट तक वीडियो में, हम आप सभी को लेकर चलते हैं स्क्रीन पर।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं mts 2016 के एलोकेशन ऑफ डिपार्टमेंट्स को दिखा रहा हूँ, जो कि महाराष्ट्र स्टेट से है। तो महाराष्ट्र स्टेट में सबसे पहले उन्होंने डिपार्टमेंट को मेंशन कर दिया और उसके बाद उस डिपार्टमेंट में जितने भी कैंडिडेट्स आ रहे थे उनका डिटेल्स यहाँ पे मेंशन किया। Roll number, name of candidates, category, rank, इसके बाद क्लियर या फिर प्रोविजनल है आप, इसके बाद स्टेट, ये सभी को मेंशन किया। तो फ्रेंड्स, महाराष्ट्र स्टेट ने इस तरह से आपका Department Allocation जारी किया था। इसमें क्या हुआ था, पहले उन्होंने डिपार्टमेंट को मेंशन किया, उसके बाद जितने भी कैंडिडेट्स थे उनका डिटेल्स मेंशन किया। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यूपी। तो दोस्तों, यूपी स्टेट में आपका जो Department Allocation था उसका पीडीएफ इस तरह से आया था। इसमें जो है प्रत्येक कैंडिडेट का उसका डिपार्टमेंट मेंशन था। वहाँ पे क्या था, पहले डिपार्टमेंट था, उसके बाद जितने कैंडिडेट्स उस डिपार्टमेंट में आते थे उन सभी का डिटेल्स मेंशन था। बट इसमें क्या है, यूपी स्टेट में रोल नंबर होगा, नेम होगा, कैटेगरी होगा, रैंक होगा, इसके बाद उसका डिपार्टमेंट सभी कैंडिडेट्स का मेंशन किया रहेगा। तो फ्रेंड्स, हर स्टेट अपना अलग-अलग तरीके से जारी करता है। लास्ट में हम आप सभी को Attestation Form भी दिखा देते हैं, यहाँ पे आप सभी को दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Bell icon को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल सके। यहाँ पे देखिएगा आइडेंटिटी सर्टिफिकेट भी है। तो आप लोगों को मैंने पूरा Attestation Form दिखा दिया। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।